हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस video में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं, फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया। जी हाँ, इस video में हम आपको बताएंगे फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया किसे कहते हैं और उसका उदाहरण भी विस्तार पूर्वक समझाएंगे। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया। इसमें लिखेंगे जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और किसी एल्किल या एसिल हैलाइड को निर्जल A L C L three यानी कि एल्युमिनियम क्लोराइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में अभिकृत करते हैं तो बेंजीन नाभिक का हाइड्रोजन परमाणु एल्किल या एसिल मूलक द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। इस अभिक्रिया को फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया कहते हैं। आप हेडिंग डालेंगे उदाहरण, इसमें ले लेंगे सी सिक्स एच सिक्स यानी कि benzene plus C H three C L यानी कि मेथिल क्लोराइड। जब बेंजीन की अभिक्रिया मेथिल क्लोराइड से करते हैं यानी कि निर्जल A L C L three यानी कि एल्युमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में, तब टाइलूइन और एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है। अब हम देखते हैं कि ये समीकरण बैलेंस है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए सी सिक्स यहाँ पर है सी सिक्स, यहाँ पे हाइड्रोजन के हैं छः यानी कि एच सिक्स, यहाँ पर कितना है एच फाइव, यहाँ पर है सी एच थ्री, तो यहाँ पर है सी एच थ्री, तो यानी कि ये बन गया टाइलूइन का सूत्र। प्लस इसमें एक बचा हाइड्रोजन, तो यहाँ पर लिखा एच, यहाँ पर सी एल, यहाँ पर लिख दिया सी एल यानी कि एच सी एल, तो इसे पढ़ेंगे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अब दूसरी समीकरण देखिए सी सिक्स एच सिक्स, यह है बेंजीन का सूत्र plus C H three C O C L यानी कि ये सूत्र होता है एसिटिक क्लोराइड का। जब बेंजीन की अभिक्रिया एसिटिक क्लोराइड से करते हैं निर्जल A L C L three की उपस्थिति में, तब एसीटोफिनॉन और एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है। अब देखते हैं कि ये जो समीकरण है बैलेंस है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए सी सिक्स एच सिक्स है, तो यानी कि सी सिक्स इधर है तो इधर भी है सी सिक्स, यहाँ पर एच सिक्स यानी कि हाइड्रोजन के छः अणु, यहाँ पर कितने हैं एच फाइव यानी कि हाइड्रोजन के पाँच अणु और एक ये छः अणु। यहाँ पर है सी एच थ्री, तो इधर भी है सी एच थ्री, यहाँ पर है सी ओ, यहाँ पर भी है सी ओ, अब बचा सी एल, तो यहाँ पर भी हो गया सी एल, यानी कि जो समीकरण है इसके दोनों पक्ष आपस में बराबर हैं, इसीलिए जो हमारे समीकरण है ये सही है। तो बच्चों इस video में हमने आपको फ्रीडल क्राफ्ट्स अभिक्रिया किसे कहते हैं उसकी परिभाषा लिखकर बताया है और इसके उदाहरण भी आपको विस्तार पूर्वक समझाया है।
तो बच्चों, अगर हमारा video ये आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।